हेलो एवरीवन, लास्ट वीडियो में मैंने गिव अवे के बारे में बताया था कि गेस करना है कि 15 को एयरपोर्ट में मैं कौन सा कार्ड का अनबॉक्स करने वाला हूँ। जो भी सही गेस करेगा उनको डिज्नी हॉटस्टार का वाउचर मिलेगा। तो सेम चीज़ आप इस वीडियो में भी कर सकते हैं। कमेंट करना है कार्ड का नाम, लाइक करना है वीडियो को, और जो भी सही गेस करेगा उनको मिलेगा। सो ओके सो पिछली वीडियो में आप लोग सब कमेंट कर रहे हैं कि IDFC wealth credit card का मैं अनबॉक्स करने वाला हूँ, बट ये बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। ये हाँ, कुछ लोग कह रहे हैं प्री अप्रूव्ड था। हाँ, प्री अप्रूव्ड था, बट आइए आईडीएफसी वाले हैं, यहाँ प्री अप्रूव्ड होके भी प्री अप्रूव्ड नहीं होता है, बिकॉज क्योंकि इन्होंने ऑफिस वेरिफिकेशन भी कर लिया, होम वेरिफिकेशन भी कर लिया, उसके बावजूद भी अभी तक उस एप्लीकेशन का कोई खास प्रोग्रेस नहीं है। मैं दिखा देता हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे सबमिट भी हो गया चौबीस फरवरी को और सत्ताईस फरवरी को सब कुछ हो भी चुका है, और ये फिफ्टीन मार्च को ये डिक्लेयर करेगा कि ये कार्ड मुझे देगा या नहीं देगा। सो अब सो करंटली यही सीन है कि अभी मुझे नहीं पता ये कार्ड मिलेगा या नहीं मिलेगा, ये कब मिलने वाला है। सो, अभी कुछ कह नहीं सकते इस कार्ड के बारे में। तो ये कार्ड तो डेफिनेटली मैं अनबॉक्स नहीं कर पाऊँगा बिकॉज ये अभी तक अप्रूव भी नहीं हुआ है और मेरे पास डिलीवर तो अभी होना पॉसिबल भी नहीं है। केस करिए, और इस वीडियो में मैं आपको हिंट भी दे देता हूँ कि ये कोई एक ट्रैवल कार्ड होगा, बिकॉज उस दिन मैं ट्रैवल करने वाला हूँ, तो ट्रैवल सेंट्रिक ही किसी कार्ड का मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। एंड आप देख सकते हैं ये जो credit card है ये है RBL bank का icon credit card है, और ये RBL bank का one of the premium credit card में से एक है, ठीक है, जिसकी फीस फाइव थाउजेंड प्लस टैक्सेस है। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं फटाफट। ओके, तो आप देख सकते हैं ये टोटली बाहर आ चुका है। बॉक्स पैकेजिंग काफ़ी अच्छा है एंड काफ़ी डिसेंट है। देख के आप आसानी से कह सकते हैं किसी ये प्रीमियम credit card का ही बॉक्स है, ठीक है। सो चलिए इसे बाहर निकालते हैं। ओके, तो आप देख सकते हैं ये पूरी तरह से बाहर आ चुका है। इसको स्लाइड कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नाम लिख मेंशन है, क्रेडिट लिमिट मेंशन है, कैश लिमिट मेंशन है। तो लिमिट मुझे मिली है सिक्सटी थ्री थाउजेंड का, ठीक है। ओके, इसके फीचर्स एंड डिटेल को देखने के लिए इसको स्कैन करना होगा, इसकी पूरी फीचर्स हमें दिख जाएगा। ओके, और यहाँ पे ट्वेंटी फोर कॉलर्स, इस नंबर पे कॉल करिए। मैं सच बताऊँ, इस इस नंबर पे मैं ऑलरेडी कॉल कर चुका हूँ कॉन्सियर्ज सर्विस ट्राई करने के लिए, बट संडे को आज मैंने ट्राई किया, इनकी सर्विस बंद थी। मैंने इनको कस्टमर केयर से बात हुआ, बट उनको बोला मैंने कौन सा सर्विस से बात करनी है, तो उन्होंने कुछ, क्योंकि कुछ कन्फ्यूजन था, मुझे पूछना था, बट ये हो नहीं पाया, तो उनसे मेरी बात नहीं हो पाई। तो ये ट्वेंटी फोर इंटू सेवन तो वर्क नहीं करता है। मैंने पूरा ट्राई किया, इनके सीनियर टीम से भी मैंने बात किया था, तो मुझे नहीं पता कैसे इनका सर्विस रहेगा। तो देखते हैं ये कार्ड कैसा है।
तो इस तरह का कार्ड दिखता है, यहाँ पे आइकन लिखा हुआ है, आरबीएल की ब्रांडिंग है, ये वीज़ा वेरिएंट कार्ड है। मुझे लगा था ये मास्टर कार्ड वेरिएंट मिलेगा क्योंकि इसका मास्टर कार्ड वेरिएंट पे ज़्यादा एयरपोर्ट लॉन्च एक्सेस अवेलेबल है आइकन के साथ। तो ठीक है, इसका बिल्ड काफ़ी अच्छा लग रहा है, you know matte finish है, बिल्ड ठीक ठाक है। मैं बहुत ही ये नहीं कहूँगा कि बहुत ही आउटस्टैंडिंग लग रहा है, बट हाँ इसका डिज़ाइनिंग चलने लायक है। मतलब आपको ये नहीं कह सकते कि बहुत ही बेसिक कार्ड है या एक्स्ट्रा प्रीमियम कार्ड की तरह लुक है, हाँ बट कार्ड ठीक ठाक लुक है इसका, यूज यूजेबल कार्ड है, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह का आरबीएल कार्ड दिखता है। तो चलिए अभी फीचर्स एंड बेनिफिट पे बात करते हैं कि आइकॉन कार्ड के साथ साथ आपको मिलता है। सबसे पहले बात करते हैं वेलकम बेनिफिट की। तो इसके साथ अगर ये कार्ड आपको पेड कार्ड मिला है, यानी अगर आपने फीस दे के लिया हुआ है, तो आपको विद इन थर्टी डेज़ के अंदर फर्स्ट ट्रांजेक्शन करना पड़ेगा, तो आपको बीस हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेगा, जो जिसकी जो वैल्यू होगी वो फाइव थाउजेंड रुपीज़ के आसपास होगी, ठीक है। तो एज अ वेलकम बेनिफिट से जो आपका फीस है वो करीब करीब रिकवर हो जाएगा। वन credit card के साथ आपको बुक माई शो पे बाई वन गेट वन का भी ऑफर मिलेगा, वो भी एवरी मंथ दो बार। डिस्काउंट आप मैक्सिमम बाई वन को टू हंड्रेड रुपीज़ तक, और ये दो बार पूरे महीने में आप अवेल कर पाएंगे। यानी कि अगर मान लीजिए कोई टिकट का रेट अगर मान लीजिए टू हंड्रेड रुपीज़ है और आप दो टिकट बुक करते हैं, तो जो सेकंड टिकट होगा उसके ऊपर आपका टू हंड्रेड रुपीज़ ऑफ हो जाएगा। सेम एग्जैक्टली जैसा कि आपका ऑफर उसके अंदर मिलता है, माइजोन credit card में मिलता है अप टू टू हंड्रेड रुपीज़, वो फ्री ऑफ कॉस्ट कार्ड है, फिर भी उसके अंदर टू हंड्रेड रुपीज़ ऑफ मिलता है। तो सोच सकते हैं कि इससे कितना बेटर कार्ड है वो। तो मूवी बेनिफिट के लिए अगर आप चाहते हैं तो आइकन कार्ड अच्छा नहीं है, इससे बेटर है कि मैं अभी कह दूंगा वीडियो में कि आप माइजोन ले लीजिए, क्योंकि दोनों में सेम ही ऑफर मिल रहा है। उसमें मंथ में एक बार आपको मिलता है, इसमें मंथ में दो बार आपको मिलता है। तो इस credit card के साथ आपको स्पेंड बेस्ड बेनिफिट भी मिलता है। तो अगर मान लीजिए ऑनलाइन ऑफलाइन या कहीं भी ट्रांजेक्शन करते हैं तो आपको दो रिवॉर्ड पॉइंट मिलेंगे एवरी हंड्रेड के स्पेंड पे, चाहे वो ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो। इस इस credit card के अंदर आपको एक्सेलरेटेड रिवॉर्ड पॉइंट भी मिलता है, उसका भी बेनिफिट की बात कर लेते हैं। तो इसके अंदर आप ट्वेंटी रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे पर हंड्रेड के स्पेंड पे, और जो बट वो जो स्पेंड का कैटेगरी है वो है इंटरनेशनल होना चाहिए या डाइनिंग स्पेंड होना चाहिए वीकेंड के अंदर। एंड जो मैक्सिमम आप जो एक्सेलरेटेड रिवॉर्ड पॉइंट्स आपको मिल ले पाएंगे पूरे बिलिंग साइकिल में वो होगा टू थाउजेंड रिवॉर्ड पॉइंट्स, जिसकी जो वैल्यू होगी वो फाइव हंड्रेड रुपीज़ तक होगी। और जो एक रिवॉर्ड पॉइंट की जो वैल्यू होगी वो होगी जीरो पॉइंट टू फाइव पैसे के बराबर, ठीक है। credit card के साथ आपको माइलस्टोन बेनिफिट भी मिलता है। एक ईयर में आप forty five thousand bonus reward points आपको मिलेगा इस credit card के स्पेंड पे। सबसे पहला, अगर आप थ्री लाख का माइलस्टोन रीच करेंगे तो आपको दस हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट्स आपको इसके साथ मिलेंगे, ठीक है। और उसके बाद अगर आप सेकेंड माइलस्टोन रीच करेंगे जो कि फाइव लैक्स है तो उसमें आपको पंद्रह हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे। और अगर आप थर्ड माइलस्टोन हिट करेंगे जो कि एट लाख का स्पेंड है तो उसमें आपको बीस हज़ार अलग से रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे। तो टोटल आपको एक साल में extra bonus reward point forty five thousand आप अर्न कर पाएंगे। करीब करीब पूरे ईयर में आप ग्यारह से बारह हज़ार रुपये के आसपास का वैल्यू का reward point as a mile milestone के फॉर्म में भी आपको मिल जाएगा।
ठीक है, बट उतना अच्छा नहीं क्योंकि एट लाख का स्पेंड काफ़ी बड़ा अमाउंट होता है, बट ग्यारह से बारह हज़ार वैल्यू का रिटर्न आता है, तो मुझे नहीं लगता उतना अच्छा रिवॉर्ड है इसका। सो, बात करते हैं अब कुछ ट्रैवल बेनिफिट्स के। तो इसके साथ आपको दो कॉम्प्लीमेंट्री लॉन्च एक्सेस मिलता है पर क्वार्टर पे, और इनके अनुसार के ऑल मेजर एयरपोर्ट है उसको सपोर्ट करता है, बट ऐसा नहीं है। इनके एयरपोर्ट की जो लिस्ट मुझे आज तक मिली है वो सबसे कम ही मुझे दिखाई पड़ा है। इनफैक्ट कि वीज़ा वेरिएंट पे आपको कम मिलता है और आपका जो मास्टर कार्ड वेरिएंट है उसके ऊपर थोड़ा ज़्यादा मिलता है आरबीएल पे। तो जो भी लिस्ट है वो मैं स्क्रीन पे आपको दे देता हूँ, आप देख लीजिएगा स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। बट इसका एयरपोर्ट लॉन्च के लिए मैं ये कार्ड सजेस्ट नहीं करूँगा क्योंकि मेजर एयरपोर्ट को ये सपोर्ट नहीं करता, काफ़ी कम एयरपोर्ट लॉन्च इसके थ्रू आप ले पाएंगे। उसके बाद बात करें इंटरनेशनल एयरपोर्ट की, तो इसके थ्रू इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी ले तो सकते हैं, बट उस वो एक चार्जेबल होगा। इसके साथ आपको प्रायोरिटी पास ये लोग देते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट, बट जब भी उस प्रायोरिटी पास के थ्रू अगर आप कोई भी एयरपोर्ट लॉन्च इंटरनेशनली लेंगे तो उसके ऊपर अलग से आपको twenty seven U S dollar pay करना पड़ेगा। तो इसके थ्रू आप इंटरनेशनल लॉन्च एक्सेस फ्री में नहीं ले सकते, ठीक है। इसके थ्रू आपको dedicated twenty four into concierge service मिलता है। मुझे नहीं लगता ये सर्विस उतना अच्छा है क्योंकि मैंने आज ही संडे के दिन मैंने कॉल किया कॉन्सियर्स सर्विस के लिए, तो ना तो इनके पास इन्फॉर्मेशन सही था। सच पूछूँ मैं कई बार कस्टमर केयर से बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मैं क्रॉस चेक कर रहा था, किसी भी एजेंट के पास परफेक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं था, सीनियर एजेंट तक को नहीं था, के पास इन्फॉर्मेशन करेक्ट नहीं था। इनफैक्ट वो भी किसी और से कॉल करके थ्रू पूछ रहे थे, मुझे सुनाई पड़ रहा था। तो मैं कह सकता हूँ, इनफैक्ट मैंने इनसे इनसे पूछा कि गोल्फ एक्सेस के बारे में मुझे क्लियर आंसर दीजिए, तो वो भी इनके पास इन्फॉर्मेशन नहीं था। तो मैं क्या ही बोलूँ, बट फिर भी इसमें लिखा हुआ है मेंशन, तो मैं बता देता हूँ। इनके अनुसार ट्वेंटी फोर इंटू सेवन आपको डेडिकेटेड कॉन्सियर्स सर्विस मिलेगा, जिसके थ्रू गो, तो लिस्ट ऊपर स्क्रीन पे दे रखा है, तो आप देख सकते हैं। तो ये सारा चीज़ें। इसके अलावा एक स्पेशल इवेंट वगैरह का भी ये लोग बोल रहे हैं कि हम लोग फार्मूला वन रेसिंग वगैरह कुछ होता है या स्पेशल अवार्ड नाइट होता है, तो उस सब के लिए भी एक्सक्लूसिव पासेस वगैरह आपको प्रोवाइड करते हैं, वो आपको ईमेल पे आता है, ऐसा उन्होंने बताया। अगर ऐसा कुछ स्पेशल इवेंट होते हैं तो उसके लिए आपको ईमेल पे नोटिफिकेशन हम लोग भेजते हैं स्पेशल आइकॉन कार्ड यूज़र को। इसके बाद एक और बेनिफिट चलिए गोल्फ की बात कर लेते हैं, जहाँ मुझे सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन है, मे बी मैं रॉन्ग हो सकता हूँ या सही भी हो सकता हूँ, क्योंकि इसका मुझे क्लियर कट आंसर किसी ने नहीं दे पाया, तो मुझे जितना इन्फॉर्मेशन निकल पाया मैं उसको बता रहा हूँ। और मैं फोर कॉम्प्लीमेंट्री गोल्फ गेम्स मिलेंगे एवरी ईयर, प्लस आपको ट्वेल्व कॉम्प्लीमेंट्री गोल्फ लेसन मिलेगा वन पर मंथ। और अगर मान लीजिए आपने जो गोल्फ लेसन ले रहे हैं, अगर वन पर मंथ से आपका ज़्यादा चाहिए तो नेक्स्ट जो बुकिंग करेंगे उसके ऊपर आपको फिफ्टी परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो बात करें फ्यूल स्पेंड के, इसके ऊपर आपको आपको एक परसेंट का फ्यूल सरचार्ज वेवर मिलेगा किसी भी पेट्रोल स्टेशन पे, अगर पेट्रोल भराते हैं, डीजल भराते हैं तो। और जिसका ट्रांजेक्शन होना चाहिए बिटवीन 500 से 4000 के बीच में होना चाहिए। जो एक मंथ में आपको वेवियर मिलेगा वो होगा 200 पर मंथ, पर याद रखिएगा कि उसके ऊपर आपको जीएसटी रिटर्न नहीं आएगा, ठीक है। और एक और पॉइंट कि फ्यूल स्पेंड पे इस, इस कार्ड से कोई भी रिवॉर्ड पॉइंट भी नहीं मिलता। अब बात करें इस कार्ड की फ़ीस, तो इस कार्ड की जो fees and charges five thousand plus taxes है। तो।
और हाँ, इसके थ्रू जब भी कोई जितना भी आप रिवॉर्ड गेन करते हैं अगर उसको रिडीम करेंगे तो आपको 99 प्लस टैक्सेस जो है वो रिडीम्पशन फ़ी लगेगा और वो आपको देना पड़ेगा और वो नेक्स्ट बिलिंग साइकिल में बिल में लग के आपको मिलता है। अब इस credit card का कुछ प्रॉब्लम और कुछ कॉन्स हैं वो मैं बता देता हूँ। जैसे कि पहला ही यही है कि इसके थ्रू आप इंटरनेशनल एक्सेस नहीं ले सकते। बीइंग अ प्रीमियम कार्ड आप इंटरनेशनल लॉन्च एक्सेस नहीं दे रहे हैं, आप समझ सकते हैं फाइव थाउजेंड का आप चार्जेस ले रहे हैं और इंटरनेशनल लॉन्च नहीं दे रहे हैं, डेफिनेटली ये तो निगेटिव पॉइंट है। इंश्योरेंस बेनिफिट नहीं है इसके साथ, कोई भी ट्रैवल या लाइक आपका कह सकते हैं कि पर्सनल डेथ या फिर you know travel insurance, कुछ भी इसके ऊपर कोई भी इंश्योरेंस नहीं है, नथिंग है प्रीमियम कार्ड होने के बाद भी। और प्लस ये फॉरेन के लिए तो कार्ड ही नहीं बना क्योंकि इसके ऊपर फॉरेन करेंसी मार्कअप फ़ी भी थ्री पॉइंट फाइव परसेंट है, तो definitely not recommended for foreign user. और इसके थ्रू इंटरेस्ट चार्ज की बात करें, अगर कोई ईएमआई करते हैं तो लिस्ट जो सबसे कम आपको पड़ेगा वो थ्री पॉइंट फाइव परसेंट कर लेते हैं कि ये कार्ड मुझे कैसे मिला। तो ये कार्ड मुझे फर्स्ट ईयर बिल्कुल फ्री मिला है, स्क्रीनशॉट आप देख सकते हैं। हुआ ये कि मेरे पास आरबीएल का शॉपराइट क्रेडिट कार्ड था, वो मैंने क्लोज़ करने के लिए रिक्वेस्ट दे दिया because ना तो उसका लिमिट बढ़ रहा था और ना ही कोई खास बेनिफिट था, तो मैंने क्लोजिंग रिक्वेस्ट दे दिया। तो दो दिन बाद उनका कॉल आया, तो मैंने बोला कि कार्ड मुझे नहीं चाहिए, मुझे कोई प्रीमियम कार्ड चाहिए। तो उन्होंने उन्होंने बोला बताइए कौन सा, तो वो और कोई दूसरा कार्ड बता रहे थे वो लोग, मैक्सिमा वगैरह। तो मैंने बोला वो नहीं चाहिए, मुझे आइकन चाहिए। तो उन्होंने मुझे बोला कि सर मैं आइकन दे सकता हूँ, वो भी उनकी फर्स्ट ईयर फ्री भी आपको दे दूँगा। तो मैंने बोला ठीक है, फर्स्ट ईयर फ्री दे रहे हो तो मुझे दे दो कार्ड। तो मैंने ले लिया इस कार्ड को और आप देख सकते हैं ये मेरे पास है। तो आप चाहें तो आप भी ये ट्रिक कर सकते हैं। हालांकि मैं ये रिकमेंड करूँगा कि इस चीज़ का मिसयूज़ ना करें क्लोज़ करने, क्योंकि सबको पता है क्लोज़ करने के बाद बैंक ऑफर देते हैं आपको। बट ये चूँकि मुझे वाकई में मुझे वो शॉपराइट कार्ड की कोई नीड नहीं थी, इसलिए मैंने क्लोज़ दिया था और मैंने जस्ट ट्राई करने के लिए दे दिया, अगर मिल गया तो ठीक है। तो मुझे उन्होंने आइकन कार्ड दे दिया तो मैंने ले लिया है। तो ये कार्ड चलिए उन्होंने फर्स्ट ईयर फ्री है तो मैं यूज़ करूँगा, बट नेक्स्ट ईयर मैं इसको भी क्लोज़ करा लूँगा because क्योंकि इतनी इतना फीस देने से इस कार्ड का कोई वर्थ it नहीं है और मेरा रिकमेंडेशन तो बिल्कुल भी नहीं है। आप प्लीज़ आरबीएल के क्रेडिट कार्ड से दूर ही रहें क्योंकि उनके कोई भी कार्ड वर्थ it नहीं है सिवाय एक कार्ड के, वो है बुक माई शो पे जो प्ले कार्ड है वो काफ़ी अच्छा रिवॉर्ड पॉइंट देता है, पाँच से दस परसेंट आप इजीली उस कार्ड से टिकट के फॉर्म में आप निकाल पाएंगे। तो वो कार्ड ही मेरा मेन मोटिव था आरबीएल के अंदर जाने का, बट वो कार्ड मेरे को मिलता ही नहीं है। मैं जितनी बार भी अप्लाई कर लेता हूँ बुक माई शो पे वो रिजेक्ट ही हो जाता है, पता नहीं कैसे। आरबीएल बैंक का कार्ड होते हुए भी मुझे रिजेक्ट कर देता है। मैंने बैंक से पूछा कि आरबीएल में आप कितने कार्ड रख सकते हो, तो उन्होंने कहा दो से तीन भी रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं हो, आपकी एलिजिबिलिटी पे मैटर करता है। बट कहीं मैंने पता चला कि एक ही रख सकते हैं क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी एक है इसलिए रिजेक्ट हो रहा है। तो मुझे नहीं पता क्या कंडीशन है इनका, क्योंकि आप जिससे जो पूछोगे सब अलग अलग ही आंसर देते हैं इनके जो एग्जीक्यूटिव है। इवन कि इनके ट्विटर के टीम पे भी मैंने बात किया तो उनका भी कहना है कि सर वो एलिजिबिलिटी मैटर करता है। मैंने बोला यार आप लोग इतने सारे कार्ड दे रहे हो, प्ले कार्ड देने में क्या इशू है। तो ओवरऑल ये कुछ था इस वीडियो में, मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, धन्यवाद।